नमस्कार मैं हूँ आशी इस्त्रिपाठी और आप देख रहे हैं अमारा खासकार करम स्पेशल रिपोर्ट इस्राइल और हिजबुला के बीट जारी लगातार संखर्ष मंगलबार की शाम हिजबुला ने आठ मिनट के अंदर नबे रॉकेट्स दाग तिये हिजबुला ने लिबनान से उत्तरी इस्राइल में अपर गलीली पश्यमी गलीली और दक्षिरी गोलान हाइट्स के इलाकों पर हमला किया इस्राइल के एर डिफेंस सिस्टम ने कुछ रॉकेट्स को इंटरसिप्ट कर भी लिया और मार गिराया जबकि कुछ जमीन पर गिरे जिससे उन इलाकों में आग लग गई बाद में इस्राइली फोर्सेज ने उस जगह पर हमला किया जहां से घजबुला रॉकेट दाग रहा था उनके रॉकेट लॉंचर को भी तबाह कर दिया गया और इस दोरान की जो परिस्टियां थी उसमें बताया जा रहा है कि 90 रॉकेट एक साथ दागे गए एर डिफेंस सिस्टम ने कुछ रॉकेट को नाकाम जरूर कर दिया लेकिन कुछ जमीन पर आगे रहे और आग लग गई लागे बाद में इसराइल की तरफ से जवाबी कार्रवाई में उन इलाकों पर हमला किया गया जहां से रॉकेट लॉंच के जा रहे थे और रॉकेट लॉंचर को ही भस्त कर दिया गया ये उत्तरी इसराइल में अमला किये जाने के बाद ये तस्वीरे हैं जहां पर कि रॉकेट लाउंचर को ही इसराइल ने तबाह कर दिया और इस अमले के दौरान की कुछ विडियोज भी सामने आई हैं मुलाकातों के बीच हिजबुला ने इसराइल पर अंधा दुन्द रॉकेट धमा के शुरू कर दिये इसराइल के किरियाद श्रमोना गैलिली और हाइफा में हिजबुला ने भीशन तबाही मचाई नेतन नयाहू के लिए लिबनान की लड़ाई बहुत मुश्किल होने जा रही है इनसानों की यहां कोई बिसाथ नहीं है यहां कदम कदम पर मौत है आस्मान से बरस्ती मौत मैं इस्वत इक स्राइल और लिबनान के बेहत करीब हूँ और आप देखिए लोड़ों पर इस्वत आपको साफ दिखाई गैरा है आप देखिए साफ साफ निसाइल अटेक हुआ है हिजबुल्ला सिर्फ युद में मार नहीं का रहा है, इसराइल को मार भी रहा है, तब्यत से मार रहा है मार इतनी बहानक है कि उसका ट्रेलर News 18 इंडिया रिपोर्टर अरुन सिंग और वीडियो जर्नलिस्ट राकेश नेगी ने कैमरे में कैप्चर की है ये शोर सुनिये, रॉकेट की रफ्तार देखिये, फिर धमाके का असर खुद बखुद समझ सकेंगे कलेजा थर्रा देने वाले दृश्यव इसराइल में दिख रहे हैं कई सारे देखिये प्रोजेक्टाइल हैं पर आपको दिखाई दे रहे हम लोग हम लोग को भी यहां कई छुपना पड़ेगा देखिये एक साथ कई सारे रॉकेट यहां पर दागे है इस गुल्ला के हमले को नई धार मिली है इरान भी अब खुलकर इसराइल को दहलाने जा रहा है वजए इरान को अब एक ओडर पर मिलेगा हर हत्यार खामनेई की डिमांड पर रातो रात मिलेगी हाइपरसॉनिक मिसाइल कुछ स्पोर्स जब चाहे उसे मिल जाएगा सूपरसॉनिक आस्मानी लड़ा का इरान को ड्यूकलियर थ्रेट हुआ तो आटम बम कभी हो जाएगा जुवार इसराइल हो या अमेरिका इरान को अब किसी से नहीं डर इरान कभी भी इसराइल से नहीं डरा इरान ने हर वार इसराइल के हमले का जबाब दिया इरान ने बम के बदले मिसाइल से दहलाया लेकिन अमेरिका के वार जोन में आने के बाद से इरान की जमीन किसक गई थी इरान को सूपर पावर के जंगी बेड़े डरा रहे थे इरान को न्यूकलियर बमों से लोड़ेट फाइटर जेट से बचने का कोई रास्ता ही नहीं मिल रहा था मगर अब तेहरान में टेंशन जैसी कोई बात नहीं सुप्रीम लीडर अलिखाम नहीं भी बेफिक रहे वजह है मौसको से हुआ एक एलान इरान को रूस से क्या-क्या गैरंटी मिली है डीटेल वाइट हाउस तक महुँच गई है जिसके चलते करीब एक हफते से नेतन याहू से बातचीत नहीं कर रहे प्रेजिडेंट जो बाइडन ने फटाफट मीटिंग फाइनल कर लिए यानि दो होट लाइन एक्टिव है 24-7 तेरान और मॉस्को की होट लाइन पर इसराइल के हमले से निपढ़ने का प्लान बन चुका है वही रूस के वार जोन में एंट्री के बाद प्रेजिडेंट बाइडन और नेतन याहू नई रणनीती बना रहे है लीडर्स के वार प्लानिंग से अलग युद्ध के मैदान में खून खराबे की लिमिट क्रॉस होती जा रही है इसराइल के रॉकेट धमा के हाइफा में हाहाकार मचा रहे है जैसे बेरूट जल रहा है ठीक वैसे ही दृष्षे इसराइल में दिखने लगे है लेकिन इसराइल के बारूदी प्रहार को जेलने की हम्मत अब हिजबुल्ला में बची नहीं हिजबुल्ला सीस फायर सीस फायर की दहार लगा रहा है मगर इसराइल का मकसस साफ है हिजबुल्ला हमास उती के साथ इन सब के अगोशी ताका इरान की तबाही जब कि यूद में इसराइल को भी भारी कीमत चुकानी पड़ रही है इजबुला लडाके इसराइल को घर में घुस कर दहलाने लगे है ये हाइफा सिटी का हाल है इजबुला आर्मी ने हाइफा में रॉकेट धमाके की जड़ी लगा रखी है मैं आपको लेके चलता हूँ उस कमरे के अंदर जिसकी छट पर ये रॉकेट गिरा था और उसके बाद से ये देखिए पूरा जो छट है वो भरभरा के नीचे गिर गया इस वक्त भी जो टुकडे हैं जो उपर वो आपको दिखाई दे रहे होंगे जो गिट्टी जिस से ढलान की जाती या जिससे चट बनाया जाता है वो भी आपको दिखाई दे रहे हैं कितना तगड़ा ये हमला था कि पूरी च्छ इंच की जो चट है और वो भी गिट्टी की चट है वो भर भरा के गिर गई नीचे घाड़ी युद्ध में अचानक सब कुछ बदल था गया है शान्ती की पहल पूरी तरहां से किनारे रखकर इरान और उसके समर्थक फाइटर ग्रूप इसराइल पर तूट पड़े हैं कारण है इरान को मिला मूस्ट पावफुल लीडर का बैक अप दुनिया बर के अखबारों ने प्रेजिडन पुतिन की तुर्कमेनिस्तान में एक मीटिंग की खबर को छापा है जिसमें वो इरान के राश्चुपती मसूद पजिश्कियान से one-to-one मीटिंग करने जा रहे हैं मीटिंग का बहाना तुर्कमेन कवी की स्मृती में आयूजित एक समारो को बनाय गया है पुतिन पे जिश्कियान अमेरिका के खिलाफ मजबूत फ्रंट तयार करने को लेकर वार प्लैन तयार करेंगे दूसरी तरफ पुतिन के इस्राइल के पीम बेनियमिन नेतनियाहू से हाल फिलहाल मुलाकात की अभी कोई योजड़ना नहीं पुतिन से मीटिंग फाइनल होने के बाद से एरान के होसले बुलन्द है एरान के राज्टपती अब खुलम खुला वार क्राइम के लिए इसराइल के साथ अमेरिका को कोस्टने लगे है इरान और रूस के जाइन्ट मिशन की खबर वाइट हाउस जैसे ही पहुची प्रेजिड़न जो बाइडन आक्शन में आ गया है इसराइल मीडिया रिपोर्ट में दावा किया गया है कि बाइडन ने नेतनियाहू से फून कॉल पर लंबी चर्चा की है इस बाचीत में खाड़ी युद में आए बड़े ट्विस्ट पर सबसे ज्यादा जोर दिया गया है अमेरिका फिलहाल इरान पर हमले से नेतनियाहू को बचने पर जोर दे रहा है जबकि नेतनियाहू हर हाल में इरान को 200 मिसाइल का जवाब देने पर अड़े है लेकिन इसराइल ने हमला किया तो प्रेजिडंट पुतिन इरान की हर तरहां से मदद के लिए मजबूर हो जाएंगे क्योंकि इरान ने रूस युक्रेन युद में पुतिन को सबसे ज्यादा मदद पहुँचाई है पश्यमी मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया जाता है कि इरान ने युक्रेन के साथ युद में उल्जे रूस को कमदूरी की बलिस्टिक मिसाइले भेजी थी इरान से फतेh 110, फतेh 360 और जुल्फिकार सिस्टम मॉस्कोर डिलिवर किया गया था इरान ने रूस को बड़ी संक्या में शाहिद 136 जोन के आपूर्ती भी की है अब युद्ध संकट इरान पर मंडराया है तो पुतिन अहसान चुपाने से पीछे नहीं हटने वाले पुतिन युकरेन मॉडल कितना इसराइल को देलाने का वार प्लैन तो इरान को देंगे ही साथ युन हत्यारों से भी मदद पहुचा सकते हैं जिनकी कार्ट दुनिया में किसी के पास नहीं है इरान और रूस की दुश्मनी अमेरिका से है इसलिए भी पुतिन युकरेन युद का हिसाब खाड़ी में सूपर पावर से पूरा कर सकते हैं ऐसे में जो बारूदी घमासान हमास ने शुरू किया था जिसे इसराइल ने बारूद की बेहसाब डोस दे कर बर्बाद कर दिया हमास को बचाने हिसमुला आया तो इसराइल ने दोनों दुश्मनों को बेदम कर डाला फिर हूती लड़ाकों ने इसराइल को दहलाने की कोशिश की तो से अमेरिका ने जम कर पीटा आखिर में युद्ध में मोर्चा इरान ने समाला इरान ने इसराइल को 200 रॉकेट की पहली किश्ट भेजी जवाब अब इसराइल को देना है इसी पलटवार के इंतिजान ने कई मुलकों की दुक दुकी बड़ा रखी है लेकिन अब तक सुप्रीम लीडर एली खामनेई और बेनियमिन नेतन याहू की लीडरशिप में लड़ी जा रही लड़ाई नए किरदारों से विद्वनसक और विनाशकारी रुख अक्तियार कर चुकी है तेहरान से मौस्कू, तेलवीव से वाशिंटन डीसी की हाट लाइन आक्टिव है खाड़ी के वार जोन में बहुत बड़े युद का सायरन सुनाई देने लगा है जहां अमेरिका और रूस की सीधी टक्कर भी हो सकती है इरान का एक कमांडर इस वक्त लापता है दावा ये किया जा रहा है कि इस कमांडर की मौत तब ही हो गई थी जब हिजबुल्ला चीफ हसन नसरला पर बॉम्स किराए गए थे लेकिन अब इरान से आए एक बयान से ये लग रहा है कि ये कमांडर मिसाइल कंट्रूल रूम में बैठकर किसी भी वक्त अगले हमले का बटन दबा सकता है एक अक्तूबर तो ट्रेलर था इरान पूरी पिक्चर किस तारीक को दिखाएगा इसका फैसला जनरल स्माइल कानी पर छोड़ दिया गया है इसमाइल कानी यानि एरान की कुफ्ट स्पोर्स का वो कमांडर जिसके मारे जाने की खबर वाइरल है इसमाइल कानी यानि एरान का वो कमांडर जिसने जनरल कासिम सुलिमानी की जगा ली है स्माइल कानी यानि एरान का वो जनरल जो अगर जिन्दा है तो कोई शक नहीं कि उसकी उंगली इस वक्त मिसाइल के बटन पर है चार अक्तूबर को तहरान में जुम्हे की नमास पढ़ा कर एरान के सुप्रीम कमांडर अली खामिने नहीं नहीं बताया था कि इसराइल की उल्टी गिंती शुरू हो गई है लेकिन इस दौरान ना तो कुद्स फोर्स के कमांडर जनरल कानी को देखा गया और ना ही इसके बाद कोई खबर आई जब जनरल इसमाइल कानी को 27 सितंबर के बाद से नहीं देखा गया तो अफ़वाहे खबरों में तबदील हो गई वर्ल्ड मीडिया में खबर आने लगी कि कानी गायब है और शक है कि नसर अल्ला पर जब इसराइल की स्ट्राइक हुई तब जनरल इसमाइल कानी महाँ पर माजूद थे इन खबरों एरान में भी हलकम मचा दिया और पर आई ये सफ़ाई तहरान में हुई कान्फरेंस में जनरल कानी को आना था लेकिन पर वहा के होस्ट ने ये जवाब दिया जनरल कानी को इसराइल का बहुत बला दरका हजाईगा क्योंकि एरान की कुद्स फोर्स वो ताकत है जिसके पास विद्शों में आपरेशन करने की जिम्मदारी होती है ये फोर्स एराक से लेकर सीरिया, लिबनान और यमन में भी आक्टिव है और कोई हरत नहीं होगी अगर इसराइल के अंदर भी कुर्द्स फोर्स के डिप्टी कमांडर ने दावा किया है कि इसमाईल कानी को लेकर अफवा फैलाई जा रही है उनका दावा है कि इसमाईल कानी सुरक्षित हैं, एक्टिव हैं और फोर्स को कमांड कर रहे हैं इस बात में कोई शक नहीं है कि अगर इसमाईल कानी सुरक्षित हैं और फोर्स को कमांड कर रहे हैं तो इसराइल भी उनकी निगहबानी कर रहा होगा क्या जनरल सुरक्षित हैं और इसमाईल कानी सुरक्षित हैं और फोर्स को कमांड कर रहे हैं और अर बाकी शहर इस दोद और अशकिलान अगर हर हमले ये किशवर मा सुरत बगीरे पासुख मा गद्रत मनतान तर व पर गद्रत तर इस गज़शता खाहत अलकि जवाब अब इसराइल को देना है लेकिन एरान को लेकर इसराइल का खत्रा कम नहीं हुआ है बलकि बढ़ चुका है ये इसराइल के अखबार हारेट्स की खबर है इसराइल की 130 सैनिकों ने लड़ने से इंकार कर दिया है ये सैनिक चाहते हैं कि इसराइल की सरकार जल्दी से बंदकों की रहाई को लेकर डील करे बिंजामिन नेतनियाहू एक बार नहीं कई बार कह चुके हैं कि वो एक साथ साथ फ्रेंट पर युद्धलर रहे हैं लेकिन एक ऐसा मोर्चा भी है जो नेतनियाहू के लिए मुश्किल का सबब बन सकता है इसराइल की मीडिया में ऐसी खबरें छपी हैं जो नेतनियाहू को परेशान ही नहीं काफी परेशान कर सकती है जब इसराइल का ग्राउंड ओपरेशन गाजा के बाद लेबनान में भी शुरू हो चुका है तब 130 सैनिकों की ऐसी डिमांड नेतनियाहू के लिए बड़ी मुसीबत शुरू कर सकती है क्या ये इसराइल की सेना में बगावत कही जाएगी लेबनान में मौझूद ये इसराइली सैनिक बहुत ज्यादा दबाव में है क्योंकि लेबनान की मीडिया ने दावा किया है कि हजबुला ने इसराइल के कम से कम 25 सैनिकों को मार डाला है जबकि सैकडों घायल है यही वज़ाए कि बनेतन याहू ने एक डिविजन फोस यानी कम से कम 10,000 सैनिकों को दक्षणी लिबनान के मोर्चे पर भेज दिया है आपरेशन दिन राद जारी है ऐसे में जब 130 सैनिक लड़ने से मना कर रहे है तब इसराइल की सैना के अंदर क्या चल रहा है इसका अंदाजा लगाया जा सकता है वैसे नेतन याहू के खिलाफ पबलिक के प्रदर्शन तो लगातार होते रहे है और हजारों की तादाद में लोग इसराइल की सड़कों पर निकल कर नेतन याहू के खिलाफ नारे बाजी करते है हमास के कब्जे में जितने बंदक हैं उनको छुडाने की मांग लगातार हो रही है इसराइल में इस वक्त काफी ज्यादा तना हुए एक तरफ लेबनान की तरफ से हिजबॉल्ला रॉकेट और मिसायल अटैक कर रहा है तो दूसरी तरफ इरान भी लगातार धंकी दे रहा है यमन की तरफ से खुती विद्रोही भी इसराइल पर लगातार हमले कर रहे है हमास की तरफ से भी खत्रा बना हुआ है इसराइल के हादेरा में एक सक्स ने छह लोगों को चाकू मार दिया इसराइल ने इसे आतंकवादी घटना माना है हादेरा में इस हमले ने पूरे इसराइल को हिला कर रख दिया है हमलावर भी मारा गया लेकिन एक अक्तूबर को तलवीब में भी ऐसा ही हमला हुआ था जब दो बंदूख धारियों ने इसराइल की राजधानी में गोलियां बरसानी शुरू कर दी थी इस हमले में साथ लोगों की मौत हुई थी जबकि नौ घाल हुए थे ऐसे हमलों और हिजबुला के रॉकेट अटाक के बीच इसराइल पर बड़ा खत्रा एरान की तरफ से है और इसमें सबसे बड़ी भूमी का जनरल इसमाईल कानी की हो सकती है क्योंकि इसमाईल कानी के मारे जाने की खबर को एरान ने खारिच कर दिया है इसलिए क्यास लगाए जा रहे हैं कि किसी बंकर या कंट्रोल लूम में बैट कर जनरल कानी को नए हमले की तैयारी करने के लिए कहा गया है और इस वक्त उनकी उंगली भी उसी बटन पर है जिसे दबा कर एक अक्तूबर को 200 मिसाइल इसराइल पर फायर की गई थी वैसे ये बटन तभी दबेगा जब इसराइल इरान पर जवाबी हमला करेगा और इसमें कोई शक नहीं कि इसराइल जवाब जरूर देगा और उसके टारगेट पर इरान के कम से कम 25 शहर है इनमें परमाणू अड़े भी हैं इनमें तेल के ठिकाने भी हैं और इनमें तमाम उन कमांडरों के आड़्रेस हैं जो खामनेई के ओर्डर पर इसराइल को दहलाने के लिए तयार है यही वज़ाए कि जनरल स्माइल कानी को किसी सीक्रेट अड़े या फिर बंकर में भेज़ दिया गया है ताकि सेकंड स्ट्राइक के लिए इरान तयार रहे